बी लिंक एक्स एप्लीकेशन पर अगर आप अपना demat account बनाते हैं तो आपको यहाँ पर कौन से चार्जेस देने होंगे, इसका MC charges, brokerage charges, intraday और डिलीवरी पर क्या चार्जेस हैं और आपको यहाँ पर इसके कौन-कौन से हिडन चार्जेस देखने को मिलेंगे। तो आप देखेंगे लिस्ट ऑफ अदर चार्जेस हैं, इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। इक्विटी की बात की जाए तो सबसे पहले आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ब्रोकरेज चार्जेस, सब्सक्रिप्शन प्लान, यानी कि इनके कुछ प्लान हैं जो कि मैं आगे इस वीडियो में बताऊंगा और इसमें क्या-क्या चार्जेस लगेंगे वो भी आगे बताता रहूँगा। सबसे पहले अगर आप इनका सब्सक्रिप्शन प्लान लेते हैं तो आपको वहाँ पर N S E, B S E, N S E future and option, C D S है जो ये तीनों चारों ऑप्शन आपको बिल्कुल फ्री मिलने वाले हैं। इसके बाद अगर इनका सब्सक्रिप्शन प्लान लिमिट की बात की जाए तो आपको यहाँ पर कुछ लिमिट मिलेंगी, जैसे कि कैश टर्न ओवर है आपका 25 करोड़ पर डे का हो सकता है, फ्यूचर टर्न ओवर है जो आपका 50 करोड़ पर डे, और ऑप्शन लोट अगर आप यहाँ पर करते हैं तो आप यहाँ पर 10,000 लोट्स ले सकते हैं एक दिन के अंदर। ये इनके कुछ लिमिट दिए गए हैं। इसके बाद यहाँ पर स्टैंडर्ड ब्रोकरेज चार्जेस दिए गए हैं applicable on not renewal subscription plan. तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कैश और कैश डिलीवरी है जो आपको इस पर लगेगा 0.25% के हिसाब से। कैश ट्रेडिंग है इंटरडे के अंदर free M I S product only है, ठीक है। इसके बाद करेंसी फीचर्स पर आपको 0.01% हिसाब से आपको ट्रांजेक्शन चार्ज लगेगा। यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है ट्रांजेक्शन बूथ साइड, यानी कि दोनों तरह से आपको चार्जेस लगेंगे 0.1% के हिसाब से। करेंसी ऑप्शन की बात की जाए तो आपको 20 रुपये पर लोट के हिसाब से चार्जेस लगेंगे, यानी कि दोनों साइड से चार्जेस लगने वाले हैं। इक्विटी फीचर्स की बात की जाए तो आपको 0.1% के हिसाब से, इक्विटी ऑप्शन की बात की जाए तो आपको 20 रुपये पर लोट के हिसाब से दोनों साइड चार्जेस लगने वाले हैं। और यहाँ पर कमोडिटी फीचर्स है आपका 0.01% के हिसाब से आपको चार्जेस देना होगा। कमोडिटी ऑप्शन की बात की जाए तो आपको 20 रुपये पर लोट के हिसाब से चार्जेस लगेगा। म्यूचुअल फंड पर आपको 0.05% बाई पर और रिडीमेंशन पर लगने वाला है। इसके बाद अदर चार्जेस की यहाँ पर देख सकते हैं, इन्होंने बताया हुआ है सेबी टर्न और फीस है जो वो एज एप्लीकेबल, यानी कि यहाँ पर लग सकता है। ट्रांजेक्शन चार्जेस लग सकता है, S T T charges, C T T, G S T, ये सारे चार्जेस भी यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं कुछ अलग चार्जेस की, जैसे कि यहाँ पर आपको clearing charges, future and option, currency, derivatives, segment all exchange applicable. तो यहाँ पर आपको 50 रुपये पर करोड़ के हिसाब से फीचर एंड कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं तो अगर आप इनका अप टू 1000 रुपये पर करोड़ ऑन ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, ऑन प्रीमियम है जो यहाँ पर इन पे चार्जेस लगने वाला है। इसके बाद डॉक्यूमेंट होल्डिंग चार्जेस है जो आपका 15 रुपये पर कॉन्ट्रैक्ट नोट है जो वो दिया गया है।
चेक रिसीव्ड है जो आपका अगर फंड पे करते हैं आप चेक के द्वारा, अगर वो बाउंस होता है, रिटर्न होता है, अनक्लियर्ड होता है बैंक के द्वारा, तो यहाँ पर आपको वन परसेंट यानी कि अमाउंट दे सकते हैं अगर आपका चेक क्लियर नहीं होता है, या फिर आपका पाँच सौ रुपये का भी चार्जेस लग सकता है जो कि हायर है, ठीक है, यानी कि हाई चार्जेस है जो आपका पाँच सौ रुपये तक लग सकता है। अब बात की जाए डीपी चार्जेस की, तो डीपी चार्जेस इन्होंने मेंशन किया गया है। फिक्स ट्रांजैक्शन चार्जेस है आपका तीन सौ रुपये पर एनम के हिसाब से दिखाया गया है, यानी कि फिक्स चार्जेस की बात की जाए तो आपको फर्स्ट ईयर है जो वो आपका फ्री होने वाला है दोस्तों, यानी कि जब आप पहला अकाउंट बनाते हैं, इस साल अकाउंट बनाएंगे तो आपकी एक साल फ्री होने वाली है। जैसे सेकंड ईयर आपकी शुरू होगी उसमें आपको एमसी चार्जेस देना होगा, ठीक है, सेकंड ईयर से आपका एमसी चार्जेस लगने वाला है। इसके बाद आपको यहाँ पर जीरो फिक्स ट्रांजेक्शन चार्जेस लगतेंगे। अकाउंट स्टेटमेंट अगर यहाँ पर आप स्टेटमेंट चाहते हैं तो आपको बीस रुपये पर स्टेटमेंट के हिसाब से लगेगा। एडिशनल फिजिकली अगर स्टेटमेंट आप मंगाएंगे तो आपको पचास रुपये पर स्टेटमेंट के हिसाब से देना पड़ेगा। K R A C E R S I charges है जो आपका सौ रुपये लगने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर इनकी साइट पर ये मेंशन किया गया है। अब बात करते हैं एम सी चार्जेस किस किस पर लगने वाला है। तो एम सी चार्जेस आप यहाँ पर देखेंगे, सिस्टम चार्जेस यहाँ पर दिए गए हैं। एम सी चार्जेस के बारे में यहाँ पर पूरी डिटेल से बताया हुआ है। B S D A demat account यानी कि है बेसिक सर्विस demat account जो कि चार्जेस होते हैं। अगर यहाँ पर आप अपना पाँच पचास हज़ार रुपये से कम की होल्डिंग रखते हैं अपने demat account पर तो आपको यहाँ पर चार्जेस नहीं लगेंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं इन्होंने कहा हुआ है for B S D A demat account zero charges, यानी कि अगर आप यहाँ पर पचास हज़ार से कम की होल्डिंग करते हैं। अगर आप ज़्यादा होल्डिंग करते हैं यानी कि for non B S D demat account, यानी कि अगर आप बी एस डी यानी कि बेसिक सर्विस demat account के अंदर नहीं आते हैं तो आपको यहाँ पर तीन सौ रुपये पर ईयर के हिसाब से देना होगा, प्लस आपकी अठारह परसेंट जी एस टी है वो अलग से मेंशन की जाएगी। और जो चार्ज होगा वो आपसे क्वार्टरली यानी कि आपका नब्बे दिन के अंदर किया जाएगा, यानी कि तीन महीने के अंदर आपको एम सी चार्जेस देने होंगे, यानी कि जितना भी तीन सौ रुपये का आधा होगा नब्बे दिन के अंदर आपको भरना होगा, यानी कि इसके चार्जेस है क्वार्टरली है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे डिले पेमेंट चार्जेस। अगर आप यहाँ पर इनकी पेमेंट को कोई डिले करते हैं तो आप इंटरेस्ट देखिए यहाँ पर अठारह परसेंट और पर ईयर के हिसाब से लगेगा, जीरो पॉइंट जीरो पर डे के हिसाब से आपको यहाँ पर यानी कि चार्जेस लगने वाला है। और ये जो चार्जेस होंगे वो आपके डेबिट बैलेंस पर होगा और ट्रेडिंग demat account होगा जो इसमें मेंशन किया जाएगा। ये आपको बहुत ज़्यादा हो सकता है दोस्तों, यानी कि आप समझ सकते हैं zero point zero zero five के हिसाब से, यानी कि पाँच रुपये हिसाब से पर डे के हिसाब से लग सकता है। दोस्तों मैं अब यहाँ पर कुछ इनके और भी चार्जेस और प्लान के बारे में बता देता हूँ, आपको क्लियर कर देता हूँ। बिलिंग्स एप्लीकेशन जो आप अकाउंट ओपनिंग करेंगे तो यहाँ पर आपका ट्रेडिंग अकाउंट ओपन है वो जीरो फीस लगेगी, और ट्रेडिंग एनुअल मेंटेनेंस चार्ज है वो आपका फ्री है, ईयरली फीस आपकी फ्री है, इसके बाद demat account charges है दोस्तों, वो भी आपका जीरो है, वन यानी कि एक ईयर के लिए आपको बिल्कुल जीरो है, जैसे कि मैंने आपको बताया है। पर यहाँ पर आप देखेंगे demat account annual maintenance charge होगा जो आपका ईयरली है, यानी कि फर्स्ट ईयर आपका फ्री है, उसके बाद तीन सौ रुपये चार्जेस लगने वाले हैं। दोस्तों अब यहाँ पर इनके कुछ प्लान भी दिए गए हैं, बी लिंक एप्लीकेशन के कुछ ब्रोकरेज चार्जेस दिए गए हैं। जैसे कि इनकी प्लान की बात की जाए तो बी लिंक एप्लीकेशन का जो सात सौ निन्यानवे रुपये यानी कि करीबन आठ सौ रुपये का एक सब्सक्रिप्शन प्लान है जो कि सिक्स मंथ के लिए है, ठीक है। अब इसमें आपको क्या क्या मिलेगा दोस्तों वो भी आप यहाँ पर देखेंगे। सेगमेंट है, ब्रोकरेज फीस है आपकी जो बिल्कुल जीरो है, इक्विटी डिलीवरी, इंटर डिलीवरी। अगर आप इनका सात सौ का प्लान लेते हैं तो आपको equity feature option, currency feature, currency option, commodity और कमोडिटी ऑप्शन, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर फ्री देखने को मिलेंगी, ठीक है। अगर आप इनका एक सौ निन्यानवे रुपये का जो प्लान लेंगे तो आपको यहाँ पर एक प्लान है जो टू मंथ के लिए दिया जा रहा है, यानी कि दो महीने के लिए प्लान दिया जाएगा। इसमें आपको ये सारी चीज़ें हैं जो फ्री देखने को मिलेंगी, जो कि आपको ऊपर वाले फीचर्स मिलेंगी। यानी कि इनका एक प्लान है आपको सात सौ निन्यानवे रुपये का, इसके बाद दूसरा प्लान है जो आपका वो है एक सौ निन्यानवे रुपये का, यानी कि एक तो है दो सौ रुपये का, एक है आठ सौ रुपये का। अगर आप आठ सौ का जो प्लान लेंगे वो आपको मिलेगा पूरे छः महीने के लिए, और जो आप एक सौ निन्यानवे लेते हैं वो मिलेगा आपको दो महीने के लिए। यानी कि इन दोनों महीने के लिए अगर आप प्लान लेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें फ्री मिलेंगी, इक्विटी, डिलीवरी, ये सारे फीचर्स ऑप्शन ये आपको सारे फ्री मिलेंगे। सेगमेंट की बात की जाए तो आप देखेंगे ये सारा फ्री है। अब यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलते हैं कुछ चार्जेस के बारे में, जैसे कि मैंने आपको बता दिया है demat account पर जो चार्जेस लगेंगे वो आपके पच्चीस रुपये पर मंथ के हिसाब से लगेंगे, ठीक है। और इसके लिए अकाउंट मेंटेनेंस फीस है, यहाँ पर दिखाया गया है। डीमैट कोरियर चार्जेस की बात की जाए तो पचास रुपये, डीमैट की बात की जाए तो बीस रुपये। इसके बाद यहाँ पर अगर बात की जाए जीएसटी की, तो जीएसटी है जो आपका हर चार्जेस पर लगने वाला है, जो कि अठारह परसेंट दिया गया है। इसके बाद आपका broker charges, transaction charges, SEBI fees है जो वो अलग से मेंशन की गई है। सेबी चार्जेस की बात की जाए तो आपका दस रुपये पर करोड़ के हिसाब से लगने वाला है। आगे भी हम आपको इस तरह के नए नए जानकारी समय समय पर प्रोवाइड कराते रहते हैं। Thank you for watching this video.